इस वीडियो में आपको शिल्पा शेट्टी और राज कुंद्रा के फ्रॉड केस के बारे में और अरेस्ट होने के बारे में बताएंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें। जैसा कि आप सब जानते हैं कि शिल्पा शेट्टी और राज कुंद्रा किसी न किसी कंट्रोवर्सी को लेकर चर्चा में ही रहते हैं। करंटली शिल्पा शेट्टी और राज कुंद्रा की एक और फ्रॉड कंट्रोवर्सी सामने आई है। कंट्रोवर्सी तो नहीं कहा जाएगा, फ्रॉड चार्जेस सामने आए हैं। जी हाँ, शिल्पा शेट्टी और उनके हस्बैंड राज कुंद्रा के खिलाफ एक कंप्लेंट फाइल की गई है और ये कंप्लेंट फाइल की गई है पृथ्वीराज सरिमाल कोठारी की तरफ से। पृथ्वीराज riddhi siddhi बुलियंस लिमिटेड के मैनेजिंग डायरेक्टर हैं और उन्होंने शिल्पा और राज कुंद्रा के खिलाफ फ्रॉड चार्जेस की कंप्लेंट की है। riddhi siddhi का कहना है कि शिल्पा शेट्टी और राज कुंद्रा की कंपनी सतयुग गोल्ड प्राइवेट लिमिटेड ने उनके साथ चीट किया है और ये छोटा मोटा चीट नहीं, ये चीट लगभग 90 लाख का किया गया है गोल्ड स्कीम में। कोठारी जी का कहना है राज कुंद्रा और शिल्पा शेट्टी ने 2014 में एक स्कीम अनाउंस की थी। उन्होंने अपनी कंपनी सतयुग गोल्ड में एक स्कीम अनाउंस की थी और इस स्कीम में कहा गया था कि आप जिस कीमत पर गोल्ड खरीदेंगे 5 साल के बाद वो गोल्ड उसी कीमत पर आपसे वापस ले लिया जाएगा और उसकी कीमत में बिल्कुल कोई कमी नहीं होगी, कोई कोट नहीं निकाला जाएगा। लेकिन अब वो ऐसा नहीं कर रहे हैं और उन्होंने 90 लाख की इस गोल्ड स्कीम में उनके साथ फ्रॉड किया है, उनको चीट किया गया है, इसलिए शिल्पा और राज कुंद्रा को अरेस्ट कर लेना चाहिए। आपको बताते चले कि मुंबई सेशन कोर्ट ने भी शिल्पा शेट्टी और राज कुंद्रा के खिलाफ पुलिस को इन्वेस्टिगेट करने का कह दिया है और इन्वेस्टिगेशंस में अगर राज कुंद्रा और शिल्पा शेट्टी गिल्टी फाउंड होते हैं तो उनको अरेस्ट करने का भी ऑर्डर दे दिया गया है। अब देखना यह है कि स्कीम पर किस तरह से आगे चलकर राज और शिल्पा अपने आप को सेव करते हैं और क्या ये एक कंट्रोवर्सी है या वो सच में अरेस्ट होने वाले हैं, ये आगे चलकर पता चलेगा। आप इस पर क्या कहना चाहते हैं हमें कमेंट्स में बताना ना भूलिएगा।